हेलो फ्रेंड्स, मैं अमित कुमार और प्रो ट्रेडिंग एकेडमी की स्ट्रेटजी नंबर थ्री में आप सभी को मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज का जो video है इसमें हम लोग हम लोग का स्ट्रेटजी नंबर थ्री को डिस्कस करेंगे, जिसका नाम है trending hold open high low strategy. दोस्तों, ये जो है एक हाई एक्यूरेसी मेथड है और मुझे नहीं लगता है कि आज से पहले कोई भी यूट्यूब में ये जो trading strategy है इसको सिखाया होगा। तो दोस्तों, ये एक यूनिक strategy है, आप इस video को पूरा देखें और इसको समझने का कोशिश करें, क्योंकि ये strategy अगर आप अच्छे से प्रैक्टिस करोगे तो मंथ एंड में आप बहुत ही अच्छा प्रॉफिट कमा सकते हो। तो दोस्तों, चलिए और देर ना करते हुए हम लोग शुरू करते हैं हम लोगों का स्ट्रेटजी नंबर थ्री जो है trending hold open high low strategy. दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले कृपया इस डिस्क्लेमर को पढ़ लीजिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। और एक बात है दोस्तों कि stock market जो है ये एक बहुत ही रिस्की बिजनेस है। आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से बात किए बिना कोई भी पैसा stock market में मत लगाइए, क्योंकि आप जो भी पैसा लगाएंगे उसका रिटर्न का कोई गारंटी stock market में नहीं होता है। तो stock market में पैसा लगाने से पहले आप ज़रूर अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र या फाइनेंशियल प्लानर से एक बार कंसल्ट कर लीजिए। तो दोस्तों, हम लोग आ गए हैं हम लोगों का strategy पेज पे, और जैसे कि ऊपर आप देख पा रहे हो ये है हम लोगों का स्ट्रेटजी नंबर थ्री, जिसका नाम है trending hold open high low strategy. और दोस्तों, ये है open high low intraday strategy type two. अगर आपको टाइप वन टाइप टू के बारे में पता नहीं है तो आप हम लोगों का जो पार्ट सिक्स video है स्टॉक सिलेक्शन का उसको देखिए, उसमें मैंने बहुत ही अच्छे से वो सब डिस्क्राइब किया है। तो दोस्तों, ये strategy आप किस पे यूज कर सकते हो? आप इसको कोई भी एफ एन ओ स्क्रिप्ट में यूज कर सकते हो, मतलब जो फ्यूचर एंड ऑप्शन स्क्रिप्ट है एनएसई का, उसमें आप यूज कर सकते हो। इसका जो trading मेथड है वो है trending open high low trading technique, और इसका trading सेगमेंट है कैश और फ्यूचर दोनों, मतलब आप इस strategy को कैश और फ्यूचर दोनों में यूज कर सकते हो। लेकिन इसको आपको जो है कैश मार्केट का जो चार्ट है उसी के बेसिस पे एनालिसिस करके आपको डिसीजन लेना पड़ेगा। futures का चार्ट हम लोग कभी भी यूज नहीं करेंगे। futures में अगर ट्रेड करना है तो हम लोग एनालिसिस कैश मार्केट के चार्ट पे करेंगे, लेकिन जो ऑर्डर है वो फ्यूचर मार्केट के चार्ट में प्लेस करेंगे। और दोस्तों, इसका जो स्टॉक सिलेक्शन है वो हम लोग किए हैं हम लोगों का जो intraday stock selection video series है उसका पार्ट सिक्स video के हिसाब से। दोस्तों, इस strategy में मैं बहुत ही जल्दी से स्टॉक सिलेक्शन को बोलूंगा और मैं ये अंदाजा लगा लूंगा कि आप लोग जो है मेरा स्टॉक सिलेक्शन video सीरीज का पार्ट सिक्स video देखे हो, और ये पूरा का पूरा स्टॉक सिलेक्शन का जो मेथड है, जो क्राइटेरिया है, वो मैंने उस video में 20 मिनट से भी ज्यादा टाइम लेके समझाया है। तो वो पूरा चीज मैं यहाँ पे नहीं समझा सकता क्योंकि उसके रिगार्डिंग क्या होगा, ये video बहुत लंबा हो जाएगा। तो दोस्तों, मैं सोच लेता हूँ कि आपने वो video देखा है, तो मैं इस strategy में आगे बढ़ता हूँ।
तो फ्रेंड्स, पहले हम लोग trading का जो strategy का जो सेटअप है वो देखेंगे। तो फ्रेंड्स, इसमें हम लोग को क्या करना है, पाँच मिनट का कैंडल स्टिक्स या बार चार्ट लेना है। दूसरा चीज यह है कि हम लोगों को 9:32 AM पे जो रियल टाइम है 9:32 AM पे हम लोगों को टॉप फाइव और बॉटम फाइव OHL stocks मतलब open high open low stock को वॉच लिस्ट में ऐड कर लेना है। दोस्तों, जैसे कि मैंने पहले भी बोला है कि अगर आपको ये पूरा स्टॉक सिलेक्शन मेथड क्या है, रियल टाइम क्या है, डिलेड टाइम स्टॉक सिलेक्शन क्या है, ये सब जानना है तो स्टॉक सिलेक्शन video का पार्ट सिक्स video देखिए, वहां पे मैंने पूरा डिटेल्स में ये सब बताया है। इसके बाद दोस्तों क्या देखना है, जो सेकंड पांच मिनट का कैंडल है वो पहला पांच मिनट का जो कैंडल है उसके हिसाब से हायर हाई और हायर क्लोज बनना चाहिए, नहीं तो लोअर लो और लोअर क्लोज बनना चाहिए। दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है और क्लोजिंग जो है कैंडल का वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको देख के आप ट्रेड में एंटर करना। इसके बाद दोस्तों जो सेकंड पांच मिनट का कैंडल है उसका जो साइज है मतलब लेंथ जो होगा हाई और लो का, वो पहला पांच मिनट का कैंडल का जो लेंथ है उससे छोटा होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि मतलब दूसरा पांच मिनट का कैंडल बहुत बड़ा हो गया, वो पहला जो कैंडल बना पांच मिनट का उससे भी बड़ा हो गया, वो नहीं चलेगा। दूसरा कैंडल पहला कैंडल से छोटा होना चाहिए। इसके बाद दोस्तों जो open equal to low stock होगा उसका जो थर्ड और फोर्थ कैंडल बनेगा वो कभी भी जो सेकेंड कैंडल है पांच मिनट का उसका हाई को ब्रेक नहीं करना चाहिए। मतलब थर्ड और फोर्थ कैंडल का जो हाई होगा वो सेकेंड कैंडल का जो हाई है उससे नीचे होना चाहिए। और जो open equal to high stock होगा उसमें जो थर्ड और फोर्थ कैंडल होगा पांच मिनट का वो कभी भी सेकेंड कैंडल का जो लो है उसको ब्रेक नहीं करना चाहिए। मतलब थर्ड और फोर्थ कैंडल का जो लो होगा वो सेकेंड कैंडल का लो से ऊपर रहेगा। अगर दोस्तों ये सेटअप हम लोग को मिल जाता है, मतलब ये क्राइटेरिया सेटिस्फाई हो जाता है, तो ओपन इक्वल टू लो जो स्टॉक होगा उसमें हम लोग सेकेंड कैंडल के ऊपर बाई ऑर्डर प्लेस करेंगे और उसका stop loss हम लोग रखेंगे सेकेंड कैंडल का लो का थोड़ा नीचे। और दोस्तों जो open equal to high stock होगा उसमें हम लोग क्या करेंगे, जो सेकेंड कैंडल है उसके लो के थोड़ा नीचे हम लोग एक सेल ऑर्डर प्लेस करेंगे और हम लोग का stop loss होगा सेकेंड कैंडल के हाई के थोड़ा ऊपर। तो दोस्तों अभी हम लोग जानेंगे कि strategy का एंट्री और एग्जिट कैसे होगा। तो दोस्तों जो open equal to low stock होगा उसमें हम लोग सिर्फ और सिर्फ बाई करेंगे और जो open equal to high stock होगा उसमें हम लोग सिर्फ और सिर्फ सेल करेंगे। दूसरा कंडीशन है दोस्तों, जो open equal to low stock होगा उसका जो सेकेंड कैंडल बनेगा उसके बाद प्राइस जो है कभी भी फर्स्ट कैंडल का 50% मार्क को क्रॉस करके नीचे फॉल नहीं करना चाहिए। अगर ये फर्स्ट कैंडल का जो 50% मार्क है उसको टच कर लेगा तो ये सेटअप पूरा कैंसिल हो जाएगा।
और दोस्तों जो open equal to high stock होगा उसमें कभी भी सेकेंड कैंडल बनने के बाद प्राइस जो है राइज करके फास्ट कैंडल का जो 50 परसेंट मार्क है उसको क्रॉस करके ऊपर नहीं जाना चाहिए। अगर वो फास्ट कैंडल का 50 परसेंट मार्क को टच कर लेता है प्राइस तो हम लोगों का यह सेटअप कैंसिल हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे एसएल कहाँ होगा? एसएल जैसे मैंने पहले भी बोला है कि सेकेंड कैंडल का हाई या लो के थोड़ा ऊपर या नीचे एसएल होगा। ये डिपेंड करता है कि आप बाई कर रहे हो या सेल कर रहे हो उसके ऊपर। अगर आप बाई करते हो तो सेकेंड कैंडल का थोड़ा नीचे आपका stop loss होगा। अगर आप सेल कर रहे हो तो सेकेंड कैंडल का थोड़ा ऊपर आपका stop loss होगा। और दोस्तों इसमें टारगेट क्या होगा? इसमें दो टारगेट है। पहला टारगेट है वन इस टू वन, मतलब जो आपका एसएल का वैल्यू होगा उसका वन इस टू वन आपका पहला टारगेट होगा, और जो आपका एसएल का वैल्यू है उसका वन इस टू टू आपका सेकेंड टारगेट होगा। मतलब अगर आपका पूरा एसएल जो है वो एक रुपया है तो आपका पहला टारगेट भी एक रुपया होगा और जो सेकेंड टारगेट है वो दो रुपया होगा। तो दोस्तों चलिए इस स्ट्रेटजी को और भी थोड़ा गहराई से और डायग्राम के साथ समझते हैं। तो दोस्तों अभी हम लोग क्या करेंगे, हम लोग डायग्राम के साथ समझेंगे कि ये स्ट्रेटजी कैसे काम कर सकता है और मैंने जो रूल बोला वो कैसे आपको काम करेगा या रियल मार्केट में आपको कैसे देखना है। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अभी तक अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि आने वाला हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो इस वीडियो को यूट्यूब में जरूर लाइक करें और हम लोगों को कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। और इस वीडियो को आपका जो सोशल मीडिया टाइमलाइन है मतलब फेसबुक, ट्विटर, ये सब जगह पे भी शेयर करें। और लाइव मार्केट में अगर गाइडेंस चाहिए तो हम लोगों का जो टेलीग्राम चैनल है उसको आप जरूर ज्वाइन करें। उसका लिंक जो है इस वीडियो के नीचे और वीडियो का डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पर मिल जाएगा। टेलीग्राम का जो सपोर्ट है वो एब्सोल्युटली फ्री है, उसके लिए कोई चार्जेस नहीं है। तो दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स हम लोग पहले एक बाई सेटअप देखेंगे। देखिए ये हो गया आपका जो पहला कैंडल जो है ओपन इक्वल टू लो, और ये हो गया उसका 50% मार्क जो इम्पोर्टेंट है, क्योंकि हम लोग देखेंगे कि बाकी जो कैंडल है वो 50% मार्क को क्रॉस नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों दूसरा क्राइटेरिया क्या है, जो सेकंड कैंडल है वो पहला कैंडल के हायर हाई और हायर क्लोज होना चाहिए। तो देखिए दूसरा कैंडल जो है वो हायर हाई भी है पहला कैंडल के और हायर क्लोज भी है, मतलब पहला कैंडल के हाई के ऊपर क्लोज हुआ है। तो दोस्तों इसके बाद क्या होता है, तीसरा कैंडल आता है। तो देखिए तीसरा कैंडल का जो हाई है वो सेकंड कैंडल के हाई को ब्रेक नहीं किया, और उसके साथ साथ ये जो है पहला कैंडल का जो 50% मार्क है उसको भी ब्रेक नहीं किया। तो फ्रेंड्स इसके बाद आ जाता है फोर्थ कैंडल। जो फोर्थ कैंडल है वो भी आप देखेंगे तो वो भी सेकंड कैंडल का हाई को ब्रेक नहीं किया और पहला कैंडल का जो 50% मार्क है उसको भी ब्रेक नहीं किया। और दोस्तों इसके बाद कितना भी कैंडल बने वो पहला कैंडल का जो 50 परसेंट मार्क है उसको क्रॉस करके नीचे नहीं जाना चाहिए। तो इसके बाद हम लोग देखेंगे कि कुछ ऐसा हो सकता है कि एक के बाद एक कैंडल बनेगा और ये हाई को तोड़ते हुए ऊपर चला जाएगा। तो दोस्तों जो बाई सेटअप होगा वो इस तरह से ही दिखने में लगेगा आपको रियल चार्ट में। थोड़ा सा जो है इधर उधर हो सकता है, लेकिन यूजुअली ऐसा ही दिखेगा। तो दोस्तों अभी हम लोग एक सेल सेटअप देखेंगे। तो सेल सेटअप के लिए पहला क्या चाहिए, एक open equal to high candle चाहिए, जो ऐसा दिखेगा कि ओपन इक्वल टू हाई मतलब जो ओपन है और जो हाई है वो सेम होगा। और दोस्तों ये हो गया उसका 50 परसेंट मार्क, मतलब पहला जो कैंडल है उसका 50 परसेंट मार्क, जो आपको भी पता है बहुत ही इंपॉर्टेंट है हम लोग के स्ट्रेटेजी के लिए। तो दोस्तों मैंने क्या बोला था, जो सेकंड कैंडल होगा वो लोअर लो और लोअर क्लोज होना चाहिए। जैसे कि आप यहाँ पे भी देख रहे हो जो सेकंड कैंडल बना है वो लोअर लो हुआ है पहला कैंडल से और लोअर क्लोज भी हुआ है। इसके बाद आता है दोस्तों तीसरा कैंडल, जो सेकंड कैंडल का जो लो है उसको ब्रेक नहीं करना चाहिए और पहला कैंडल का जो 50 परसेंट मार्क है उसको भी ब्रेक नहीं करना चाहिए। और दोस्तों उसके बाद आ जाता है फोर्थ कैंडल, ये भी जो सेकंड कैंडल है उसका लो को ब्रेक नहीं करना चाहिए और जो पहला कैंडल का 50 परसेंट मार्क है उसको भी ब्रेक नहीं करना चाहिए। तो अगर ये सब हो गया तो हम लोगों का मतलब ये जो सेटअप है ये कॉन्फर्म हो गया अभी। लेकिन दोस्तों इसके बाद कितना भी कैंडल बने, सेल ट्रिगर होने से पहले कभी भी ये पहला कैंडल का जो 50 परसेंट मार्क है इसको क्रॉस करके कोई भी कैंडल ऊपर नहीं जाना चाहिए। तो दोस्तों इसके बाद अगर आपने ठीक तरह से ट्रेड को एग्जीक्यूट किया तो आपको शायद कुछ ऐसा दिख सकता है कि इसके बाद एक के बाद एक कैंडल बनेगा और वो लोअर लो बनते बनते नीचे की तरफ चला जाएगा और सेल को एग्जीक्यूट कर देगा। तो दोस्तों आशा करता हूं कि मैंने यहाँ पे डायग्राम पे जो दिखाया वो पूरा कॉन्सेप्ट आपको समझ में आया। तो अभी मैं जाऊंगा इस स्ट्रेटजी का कुछ फाइन ट्यून्स की तरफ। जो फाइन ट्यून्स अगर आप फॉलो करेंगे तो इस स्ट्रेटजी का एक्यूरेसी जो है वो और भी बढ़ जाएगा। तो चलिए स्ट्रेटजी फाइन ट्यून्स में जाते हैं। तो फ्रेंड्स हम लोग आ गए हैं स्ट्रेटजी फाइन ट्यून्स में। पहला जो फाइन ट्यून्स है कि आपको निफ्टी का जो डायरेक्शन है वो देख के ट्रेड करना है। अगर निफ्टी ऊपर के तरफ जा रहा है तो आप बाई ट्रेड लेने का कोशिश करो, अगर निफ्टी नीचे का तरफ जा रहा है तो आप सेल ट्रेड लेने का कोशिश करो। दूसरा पॉइंट है दोस्तों, जो एंट्री और एग्जिट होगा उसमें पांच पैसे का बफर होना चाहिए। मतलब क्या है, आप जब बाई या सेल एंट्री लगा रहे हो, सोचो कि open equal to low stock है और आप बाई एंट्री लगा रहे हो सेकेंड कैंडल के ऊपर, तो सेकेंड कैंडल के पांच पैसा ऊपर आपको बाई एंट्री लगाना है। और दोस्तों जब आप एसएल लगाओगे वो भी पांच पैसा गैप पे ही लगाना है। मतलब अगर आप सेकेंड कैंडल के ऊपर या नीचे जो है एसएल लगा रहे हो तो वो भी पांच पैसा का गैप देके ही आपको लगाना है। थर्ड जो पॉइंट है ये ऑप्शनल है, आप क्या कर सकते हो, आप ट्वेंटी ई एम ए या वी डब्ल्यू ए पी ये दोनों में से कोई एक इंडिकेटर यूज कर सकते हो ट्रेंड को कंफर्म करने के लिए, क्योंकि जो स्टॉक का ट्रेंड होता है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है कोई स्ट्रेटेजी के सक्सेस के लिए।
फोर्थ पॉइंट है दोस्तों, जो पहला कैंडल है वो बहुत ही लार्ज कैंडल नहीं बनना चाहिए। अभी दोस्तों ये लार्ज जो है इसका बहुत सारा डेफिनेशन हो सकता है। मुझे पता है कि आप लोग भी पूछ सकते हो कि भाई लार्ज कैंडल मतलब कितना लार्ज होगा, तो इसका जो आंसर है वो आपको स्टॉक सिलेक्शन वीडियो पार्ट सिक्स में मिल जाएगा। वहां पे मैंने डिटेल्स में समझाया है कि लार्ज कैंडल मतलब क्या होता है। उसको मैं यहाँ पे इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ, नहीं तो video बहुत लंबा हो जाएगा। अभी तक video बहुत लंबा हो चुका है, इसके बाद और भी लंबा हो जाएगा। जो फिफ्थ पॉइंट है दोस्तों वो भी ऑप्शनल पॉइंट है। अगर आप कोई स्टॉक में बाई या सेल कर रहे हो तो आप जो सीएमपी है मतलब करंट मार्केट प्राइस है उसको ध्यान में रख के करना। अगर जो सीएमपी है वो पीडीसी के ऊपर है तो आपका जो है स्ट्रेटजी का सक्सेस रेशियो बहुत बढ़ जाएगा बाइंग स्टॉक के लिए, और अगर वो पीडीसी के नीचे है तो सेलिंग स्टॉक के लिए आपका जो सक्सेस रेशियो है वो बढ़ने का चांसेस होता है। अभी दोस्तों आपको अगर ये सब सीएमपी, पीडीसी ये सब पता नहीं है तो मेरा जो स्टॉक सिलेक्शन वीडियो सीरीज है उसका पार्ट वन से लेके पार्ट थ्री वीडियो तक आप देखिए, क्योंकि ये तीनों पार्टों में मैंने बहुत कुछ फंडामेंटल चीज बताया है जो आगे भी आपको बहुत काम में आ सकता है, और ये सब पूरा चीज मैंने वहां पे एक्सप्लेन किया हुआ है। और जो लास्ट पॉइंट है मतलब सिक्स्थ पॉइंट है, उसमें दोस्तों मैं एक चीज बोलूंगा कि आपको जो है आपका 75% पोजीशन फर्स्ट टारगेट पे बुक कर लेना है, और जो बाकी 25% पोजीशन आपका रहेगा वो लेके आपको सेकेंड टारगेट के लिए जाना है। कभी भी ज्यादा ग्रीड मत कीजिए। ऐसा नहीं है कि आपने कोई भी पोजीशन बुक नहीं किया और पूरा का पूरा पोजीशन लेके आप सेकेंड टारगेट की तरफ जा रहे हो। तो दोस्तों ऐसा नहीं होता है, क्योंकि सेकेंड टारगेट का जो अचीवमेंट रेशियो होता है वो कम होता है पहला टारगेट के अचीवमेंट रेशियो से। मतलब जो फर्स्ट टारगेट है वो अगर 75% या 80% हिट करेगा तो ये जो सेकेंड टारगेट है वो 60% या 50% ही हिट करेगा। तो पहला जो टारगेट है मतलब फर्स्ट टारगेट पे आपको 75% पोजीशन आपका बुक कर लेना है और बाकी 25% लेके आपको सेकेंड टारगेट के लिए जाना है। तो दोस्तों ये था पूरा का पूरा स्ट्रेटजी जो मैंने यहाँ पे पूरा का पूरा ही एक्सप्लेन किया है। तो दोस्तों अभी हम लोग जाएंगे रियल चार्ट पे और वहां पे समझने का कोशिश करेंगे कि कैसे जो है रियल मार्केट में इस ट्रेड को हम लोग एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग जाते हैं चार्ट पे। हेलो फ्रेंड्स, तो हम लोग आ गए हैं चार्ट पे और जैसे कि आप देख पा रहे हो कि आज का डेट है एटीन्थ मई 2020 और आज सुबह अगर आप, अ, मतलब ज-, जो स्कैनर है, अ, open high low का, जो मैंने अपने ग्रुप पे भी दिया है, जो मेरा एक्चुअली यहाँ पे जो स्ट्रेटजी आने वाला है और जो स्ट्रेटजी ऑलरेडी आ गया है वो सब में काम करेगा वो स्कैनर, open high low का एक स्कैनर है। अ, तो उसके हिसाब से तो बहुत सारा स्टॉक मिला था ओपन हाई में, लेकिन जो हम लोगों का क्राइटेरिया था वो तीन ही स्टॉक में फिल किया था। एक था इन्फो एज मतलब नौकरी का स्टॉक, और दूसरा था मारिको, और तीसरा था एक्साइड। तो देखिए ये जो इन्फो एज का स्टॉक है, ये पहला कैंडल आप देख रहे हो कितना अच्छा ओपन इक्वल टू हाई वाला कैंडल बनाया, और दूसरा कैंडल अगर आप देखेंगे तो वो लोअर हाई था और लोअर लो था और लोअर क्लोज भी था। तो क्या हुआ, हम लोग का सेकेंड कैंडल भी क्राइटेरिया फिल कर दिया। और ये देखिए तीसरा और चौथा जो स्टॉक था वो भी क्या किया, ये जो मतलब सेकेंड कैंडल था उसका लो को ब्रेक नहीं किया। तो दोस्तों अभी क्या हुआ, हम लोग का जितना सारा मतलब क्राइटेरिया था इस स्ट्रेटजी में एंटर करने के लिए वो सब फिलअप कर दिया ये। तो अभी हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोग यहाँ पे जो सेकेंड कैंडल है उसके नीचे एक सेल ऑर्डर लगा सकते हैं, मतलब जस्ट पांच पैसा नीचे, और इसी के हाई के ऊपर, मतलब ये जो सेकेंड कैंडल है इसके हाई के ऊपर हम लोग stop loss रख सकते हैं, मतलब इसका हाई के पांच पैसा ऊपर। और हमको ये देखना है कि सेल ऑर्डर ट्रिगर होने से पहले कभी भी प्राइस जो है ये घूम के ये जो पहला कैंडल है इसका 50% मार्क को ब्रेक नहीं करना चाहिए। तो देखिए ये तो ऊपर गया नहीं और हम लोगों का जो सेल ऑर्डर था वो ट्रिगर हो गया। तो आप देख पा रहे हो इतना सा हम लोगों का stop loss था और ये कितना अच्छा नीचे गया है। मतलब अगर आप पूरा दिन होल्ड करते तो आपको शायद वन इस टू फोर के आसपास टारगेट मिल जाता। लेकिन जैसे कि मैंने बोला है हम लोगों का पहला टारगेट रहेगा वन इस टू वन के आसपास, जो इस जगह पे आपका फिलअप हो जाता, और दूसरा जो टारगेट था वो आपका ये जगह पे आपका फिलअप हो जाता है, ये जगह पे, तो वो वन इस टू टू का टारगेट आपका आ जाता है। तो दोस्तों इस तरह से नौकरी का जो स्टॉक है, मतलब इन्फोएज का जो स्टॉक है, उसमें हम लोगों का वन इस टू टू टारगेट मिल गया। तो दोस्तों चलिए अभी देख लेते हैं कि मारिको में क्या हुआ है। तो फ्रेंड्स हम लोग आ गए हैं मारिको के चार्ट में, ये भी आज का ही चार्ट है एटीन्थ मई 2020 का। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि पहला जो कैंडल है वो ओपन इक्वल टू हाई बना और दूसरा जो कैंडल है उसका लोअर लो और लोअर क्लोज बन गया, मतलब पहला कैंडल के नीचे ही वो क्लोज हुआ है और लोअर लो भी बना। और जो थर्ड और फोर्थ कैंडल देखिए, ये सेकेंड कैंडल का जो लो है उसको ब्रेक नहीं किया और प्राइस घूम के जो है ये जो फर्स्ट कैंडल है इसका 50% मार्क भी टच नहीं किया। तो हम लोग क्या करेंगे अभी इस सिचुएशन में, हम लोग ये जो सेकेंड कैंडल है इसके नीचे एक सेल ऑर्डर लगा देंगे और इसके ऊपर हम लोग एक stop loss लगा देंगे। और इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो कि ये जो है सेल ऑर्डर को ट्रिगर किया, ऊपर जाने का कोशिश किया, लेकिन ये हम लोगों का जो stop loss है उसको हिट नहीं कर पाया और फिर से नीचे आ गया। तो इसके हिसाब से जो stop loss है उसके हिसाब से हम लोगों का यहाँ पे जो है वन इस टू वन का टारगेट बुक हो गया। हालांकि वन इस टू वन से ज्यादा ही है मैं जो ड्रॉ कर रहा हूँ। तो यहाँ पे वन इस टू वन के आसपास टारगेट बुक हो गया और यहाँ पे वन इस टू टू का टारगेट भी बुक हो गया। और बाकी दिन तो आपको कुछ करना ही नहीं है, वन इस टू टू हो गया तो आप तो पूरा ही बुक कर लेंगे। तो इस तरह मारिको में भी आपको वन इस टू टू का टारगेट मिल गया। तो दोस्तों अभी हम लोग देखेंगे आज का जो लास्ट स्टॉक है जो है एक्साइड इंडिया, उसमें क्या हुआ है।
तो फ्रेंड्स, हम लोग आ गए हैं एक्साइड इंडिया के चार्ट में। अभी देखिए, ये है एक्साइड इंडिया का पहला कैंडल आज का, जो ओपन इक्वल टू हाई था, और ये सेकंड कैंडल जो है ये भी ओपन इक्वल टू हाई है, लेकिन इससे तो हम लोगों को कुछ मतलब नहीं है। हम लोग सिर्फ देखेंगे कि ये लोअर लो और लोअर क्लोज होना चाहिए, जो यहाँ पे हुआ है। और उसके बाद देखिए जो थर्ड और फोर्थ कैंडल है, ये सेकंड कैंडल के लो को ब्रेक नहीं किया, और कभी भी प्राइस जो है घूम के ये पहला कैंडल का जो 50% मार्क है वहां तक भी नहीं गया। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ये सेकंड कैंडल के नीचे एक सेल ऑर्डर लगा देंगे पांच पैसा नीचे, और जो सेकंड कैंडल है इसी के हाई के पांच पैसा ऊपर हम लोग एक stop loss लगा देंगे। तो जैसे कि आप देख पा रहे हो कि इसके बाद क्या हुआ, सेल ऑर्डर ट्रिगर हुआ और ये जगह पे हम लोगों का वन इस टू वन का टारगेट बुक हो गया। और उसके बाद पूरा दिन जो है ये पूरा रेंज बाउंड हो गया, हम लोगों का एसएल तक तो नहीं गया, लेकिन अल्टीमेटली डे एंड तक अगर आप होल्ड करते, मतलब आपका जो थर्टी परसेंट पोजीशन है उसको लेके अगर होल्ड करते तो आपको वन इस टू वन के आसपास ही इसमें मिल जाता। तो दोस्तों आपको इस स्ट्रेटजी में ऐसे ही काम करना है, मतलब ये सब कुछ देखना है, मैंने जो जो रूल बताया आपको वो पूरा रूल को आपको समझना है और उसी हिसाब से काम करना है। और दोस्तों मैं ये बोल सकता हूँ कि ये जो स्ट्रेटजी है मैं पर्सनली यूज करता हूँ और इसका जो एक्यूरेसी है लगभग आपको 75% के आसपास मिलेगा। मैं ये तो आपको नहीं बोलूंगा कि ये 100% एक्यूरेट स्ट्रेटजी है या पूरा दिन कभी आपको एसएल होगा ही नहीं, ऐसा नहीं है दोस्तों। कोई भी स्ट्रेटजी में ऐसा नहीं होता है। आपको जो सारा यूट्यूब में ऐसे भी बोल के स्ट्रेटजी मिलेगा कि 100% एक्यूरेट या no loss strategy, सब में एसएल होता है दोस्तों, इसमें भी एसएल होता है। इसमें जो है आपका जो सक्सेस रेशियो है वो लगभग 75% के आसपास है। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये स्ट्रेटजी पूरा आपको समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट है इसके बारे में और आप कुछ क्लैरिफाई करना चाहते हो तो आप हम लोगों का जो टेलीग्राम चैनल है वहां पे ज्वाइन कर सकते हैं। उसके साथ एक डिस्कशन बोर्ड भी है, वहां पे आप आपका क्वेश्चन पोस्ट कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन करने के लिए कोई भी चार्जेस नहीं है, हम लोग फ्री में वहां पे सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं। और दोस्तों अगर ये video अच्छा लगा है तो इस video को यूट्यूब में जरूर लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि आपको ये video कैसा लगा है। और दोस्तों ऐसे ही video रेगुलर बेसिस पे पाने के लिए हम लोगों का जो यूट्यूब चैनल है उसको आप जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आने वाला हर एक video का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो फ्रेंड्स आज के लिए इस video में इतना ही, मिलते हैं अगले एडुकेशनल video पर।